Hello friends, welcome to our YouTube channel astrology tips Hindi में। आज के वीडियो हरियाली तीज 2022 में कब है, इकतीस जुलाई या 1 अगस्त। पूजा का शुभ मुहूर्त, व्रत पूजा विधि, अखंड सौभाग्य के लिए जरूर करें आज ये एक काम। प्रत्येक वर्ष श्रावण मास में शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को हरियाली तीज का पर्व मनाया जाता है। हरियाली तीज का पर्व भगवान शिव जी और माँ पार्वती के पुनर्मिलन का प्रतीक है। आमतौर पर हरियाली तीज का पर्व नागपंचमी के दो दिन पहले आता है। इस व्रत का सुहागिन महिलाओं को काफी इंतजार रहता है, क्योंकि इस दिन महिलाएं अपने पति की लंबी उम्र के लिए निर्जला व्रत रखती हैं और भगवान शिव जी और माँ पार्वती की पूजा करती हैं। कई कुंवारी कन्याएं भी अच्छे पति के लिए इस व्रत को करती हैं। हरियाली तीज को छोटी तीज और श्रावणी तीज भी कहा जाता है और वहीं कजरी तीज जो हरियाली तीज के पंद्रह दिन बाद आती है उसे बड़ी तीज के नाम से जाना जाता है। हरियाली तीज को अखंड सौभाग्य का प्रतीक माना गया है। साल 2022 में हरियाली तीज का त्योहार इकतीस जुलाई दिन रविवार के दिन मनाया जाएगा। आज इस वीडियो में हम आपको हरियाली तीज की तिथि, शुभ मुहूर्त और पूजा विधि के बारे में बताएंगे। इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल Astrology Tips Hindi में सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें, जिससे आपको हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। साथ ही बेल आइकन को भी जरूर क्लिक करें। तो चलिए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जानते हैं हरियाली तीज पर्व की तिथि और शुभ मुहूर्त के बारे में। साल 2022 में हरियाली तीज इकतीस जुलाई रविवार के दिन है। तृतीया तिथि प्रारंभ होगी इकतीस जुलाई सुबह दो बजकर उनसठ मिनट पर। तृतीया तिथि समाप्त होगी एक अगस्त को सुबह चार बजकर अठारह मिनट पर। पूजा का शुभ मुहूर्त रहेगा इकतीस जुलाई सुबह छह बजकर तीस मिनट से आठ बजकर तैंतीस मिनट तक। प्रदोष काल में पूजा का मुहूर्त रहेगा शाम छह बजकर तैंतीस मिनट से रात्रि आठ बजकर इक्यावन मिनट तक। इस वर्ष हरियाली तीज पर कई शुभ योग बन रहे हैं। इस दिन हरियाली तीज पर शाम बारह बजकर नौ मिनट से एक बजकर एक मिनट तक अभिजीत मुहूर्त रहेगा। इसके बाद दो बजकर बीस मिनट से एक अगस्त दो हजार बीस की सुबह छह बजकर चार मिनट तक रवि योग बन रहा है। जानते हैं हरियाली तीज व्रत की पूजा विधि के बारे में। वे महिलाएं जो हरियाली तीज का व्रत रखना चाहती हैं वे इस दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करें और नए वस्त्र पहनकर पूजा स्थल की अच्छे से साफ सफाई करें और एक दीपक प्रज्वलित करें। इसके बाद पूरे दिन व्रत करने का संकल्प लें। इस दिन सुहागिन महिलाएं हरे रंग के वस्त्र और हरी चूड़ियां पहने। अब पूजा स्थल की अच्छे से साफ सफाई करें। अब एक चौकी लें और उस पर लाल कपड़ा बिछाकर भगवान शिव जी और माँ पार्वती की मूर्ति स्थापित करें। महिलाएं इस दिन स्वयं भी मिट्टी से भगवान शिव जी और माँ पार्वती की मूर्ति बना सकते हैं। इस दिन मिट्टी से भगवान शिव जी और माता पार्वती की मूर्ति बनाकर पूजा करना काफी शुभ माना जाता है। अब पूजा थाल में सोहा की सभी चीजों को लेकर भगवान शिव जी और माँ पार्वती को अर्पित करें। अंत में teej katha और आरती करें। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो ये वीडियो अपने दोस्तों से शेयर करें और अपने विचार हमसे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। आगे के ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के लिए आज ही Astrology Tips Hindi में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.